बुकारों में हवाई अड़े के निर्मान को लेकर निरेक्षन का दौर लगतार जारी है जहां कौलकता से तीन सदस्ते टीम बुकारों हवाई अड़े का निरेक्षन करने के लिए पहुची इस मौके पर बुकारों के विधैक विरंची नारायन भी मौजूद थे बताते चले के जारकन के देवगर से हवाई उडान 12 जुलाई से चालू होने के बाद वोकारों में भी इसको लेकर कवायत देखने को मिल रही है वोकारों हवाई अड़े के पूर्ण होने को लेकर कुछ तकनीकी खाम्या भी देखी जा रही है जहां हवाई अड़े के चार द कागजादों की भी मांग DGCA यानि Director General of Civil Abitiation के द्वारा की गई है जो बुकारो स्टील प्लांट के परबंधन को जमा करना है जिसके बाद DGCA की टीम हवाई अड़े का निरक्षन करने बुकारों पहुंचेगी जाहिर है कि ये हवाई अड़ा सेल के तहद वुकारो स्टील प्लांट के निगरानी में है ऐसे में सारे कागजादों को जमा करना वुकारों स्टील प्लांट का प्रबंध का काम है जिसको लेकर लगातार पत्रा-चार भी हो रहा है वहें 1732 पेड़ की कटाई भी होनी है जो एक महिने के अंदर हो जाने की संभावना जताई जा रही है। बताते चले कि 72 सीटों का हवाई उडान वोकारों से चालू होना है जो पहले दौर में कॉलकाता और पटना के लिए चालू किया जाएगा। क्योंकि अभी रन्वे छोटा है इसलिए बड़ा विमान उतारने के लिए दूनी बाग को हटाना पड़ सकता है। ऐसे में पहले दौर में 72 सीटों का ही विमान यहां से उडान भरेंगे। कॉलकाता से आया धिकारी ने कहा कि जतने जल्दी बुकारो स्टील प्लांट के दौरा काग जातों का काम करके दिया जाएगा उतना ही जल्दी DGCA के टीम दौरा निरैक्षिन किया जाएगा। उन्होंने कहा कि उसी के तहत इस हवाई अडे का सारा दारों दारतिका हुआ है क्योंकि इंजिनिरिंग का काम लगभग पूरा हो चुका है और कंस्ट्रक्शन भी लगभग पूरे होने के कगार पर है। उन्होंने कहा कि इस साल के अंग तक लोग सफाई सफर का आनंग ले सकते हैं वहीं बुकारों के विधाक विरंची नारायन ने कहा कि बहुत जल्द ही हवाई एडे का काम पूरा कर लिया जाएगा जो भी तक्नीकी खामिया है उसके लिए जुले के संबन्दित अधिकारियों को कहा गया है ताकि जल्द से जल्द काम पूरा हो और वोकारों से भी हवाई उडान चालू हो सके उन्होंने कहा कि पहले दोर में पटना और कॉलकाता के लिए हवाई उडान चालू की जाएगी पॉलकाता से आ रही है आज अच्छा लग रहा कहते हुए कि पॉलकाता से एक उचस्तरिय टीम आई है जो आकर यहां पर एयरपोर्ट में क्या-क्या सुविधाएं अभी तक मुहया हुई है उसका उलोकन कर रही है उसे नोट डाउन कर रही है यदि कोई कमी रहेगी तो उसक उमीद करता हूं कि इस साल निश्यत रूप से हम लोग वोकारों हो जो हवाई वोकारों से हवाई जहाज उड़ता देख सकेगी हम लोग इंजरिंग टीम से हैं हम लोगों का जैसे यह बिल्डिंग बना वीतर में हमारा रनवे पे भी काम हुआ फायर स्टेशन बन रही है और सफाइब है बहुत सारे मने की काम चल रहे तो उसका का स्टेटस हैं या उस में कोई कमी रह गई यह नहीं रहां उसको देखने के लिए हम लोग टीन वीज़िट में आते रहती हो तो शीटीन वीजड में यह भी विज़िक है कि अभी तो जैसे हम लोग अभी बिल्डि कर दिया जाएगा अधरवाइस इतने इस्टलेशन है सारे सर्वेस से बले सब हमारी चालूंगा तो लाइसेंस के लिए जो है इस माने एरपूर्ट के जो ओनर है सेल वो लोग मैंने कि उसका मैंने के डीजी से के साथ में उनका क्रॉस्पंदेंस अपना चल रहा है तो यह लो सबसे सकेंड राउन फिर डीजी से की टीम आएगी मतलब आप लोग के इसाब से यह पूरा तैयार यह को तैयार जी अ ज्यक्ति ध्रीजय मतलु और झालो है तो था शॉटिक्त रहा थाथ हैनो जी आपना मैंने कर। agree तो